दोस्तो आईपेल 2025 से जूरी तीन बड़ी खबर निकल कर सामने आई या जहाँ पर आईपेल के तीन बड़े दिगज खिलारी ले सकते हैं सन्यास तो क्या है खबर की पूरी जानकारी बताएंगे आज के इस वीडियो में तो वीडियो को पूरा देखेगा और दोस्तो अगर आभी CSK के बड़े वाले फैन है तो वीडियो को दिल से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि आपको आईपेल से जूरी हर जानकारी टाइम टू टाइम मिलते रहे तो चलिए आज की इस वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो जैसा कि आपको पता है कि सभी टीमे आईपेल 2-025 की मेगा आक्सन की तैयारी में जूटी हुई है जहाँ पर आपको कुछी महिने में आईपेल आक्सन देखने को मिलने वाला है ऐसे में सभी टीमें प्लानिंग कर रही है कि किस खिलारी को रिलीज किया जाया और किस खिलारी को रिटेन। ऐसे में जो पहले खिलारी का नाम निकल कर आ रहा है वह है अमीत मिस्रा, अमीत मिस्रा को टीम इंडिया में जादा खेलने को मौका नहीं मिला लेकिन उन्होंने आईपियल में अपनी चमक खूब भिखेरी और वह लीग में चौथे सबसे सफल इस्पीनर है, वहीं अगर बात करें दूसरे खिलारी को लेकर तो वह है प्रियांसु चावला, दोस्तो इस लिस्ट में सबसे सफल गेंदवाज प्रियांसु चावला है, प्रियांसु चावला की उम्र 35 साल है, लेकिन मेगा ओक्षन में सायद ही उन पर कोई दाव लगा सके, ऐसे में वह सन्यास का ऐलान क कर सकते हैं इस लिस्ट में जो तीसरा नाम है वो है सिखर धवन का सिखर धवन टीम इंडिया से बाहर चल रहे हैं सिखर धवन भी आईपियल 25 के मेगा ऑक्षन में नजर आ सकते हैं सिखर धवन पंजाब किंग्स की ओर से खेलते हैं लेकिन स्ट्राइक रेट काफी ज़्याद